Mamta Banerjee और Arvind Kejriwal ने विपक्षी दलों की दिल्ली बैठक में जो आग लगाई, वह वाया पटना महाराष्ट्र जा पहुँची है। अब तक तो सिर्फ Nitish Kumar नाराज थे, लेकिन अब Sharad Pawar ने भी अपनी भौहें तिरछी कर ली हैं। Nitish Kumar की तरह Sharad Pawar को भी मल्लिकार्जुन खड़गे को पीएम फेस बनाए जाने के प्रस्ताव पर आपत्ति है। नीतीश पवार ही नहीं बल्कि खुद Sonia Gandhi सहित सोलह दूसरी पार्टियाँ भी इस प्रस्ताव से असहज हैं। लेकिन Mamta Banerjee ने एक तरह से खड़गे का नाम आगे बढ़ा दिया। प्रियंका वाड्रा को पीएम मोदी के खिलाफ चुनाव लड़ने का सुझाव दे डाला और बंगाल में Congress को सिर्फ दो सीट देने की बात भी कह डाली। Sharad Pawar ने अपनी नाराजगी को इशारों ही इशारों में जाहिर करते हुए कहा कि उन्नीस सौ सतहत्तर के लोकसभा चुनाव के दौरान भी पीएम फेस घोषित नहीं किया गया था। Sharad Pawar ने कहा कि चुनाव के बाद विपक्ष की तरफ से मोरारजी देसाई को प्रधानमंत्री बनाया गया था। उस समय भी कहा गया था कि अगर कोई चेहरा सामने नहीं लाएँगे तो नतीजे भी पक्ष में नहीं होंगे। अगर लोग बदलाव के मूड में हैं तो वे जरूर बदलाव लाने के लिए फैसला करेंगे। हाल ही में दिल्ली में इंडी ब्लॉक की चौथी बैठक हुई थी। इस बैठक में सीट शेयरिंग के फॉर्मूले और पीएम फेस घोषित किए जाने पर चर्चा हुई। इस दौरान Mamta Banerjee ने मल्लिकार्जुन खड़गे को पीएम फेस घोषित करने का प्रस्ताव रखा। Arvind Kejriwal समेत बारह पार्टियों ने समर्थन किया। Mamta Banerjee ने कहा कि गठबंधन का चेहरा अगर कोई दलित हो तो चुनाव काफी रोचक हो जाते हैं। हालाँकि खड़गे ने उसी समय प्रस्ताव खारिज कर दिया और राहुल सोनिया की ओर इशारा कर दिया। उनके कहने का तात्पर्य यह था कि पीएम फेस को लेकर सोनिया राहुल ही निर्णय करेंगे। मल्लिकार्जुन खड़गे को पीएम फेस बनाए जाने की खबरों के बीच Nitish Kumar की नाराजगी की चर्चा थी। हालाँकि उन्होंने कहा कि गठबंधन में कोई दरार नहीं। बिहार के मुख्यमंत्री ने कहा कि मैं पीएम पद की रेस में नहीं हूँ और नहीं नाराज हूँ। इस तरह की बातें बिल्कुल बेकार हैं। गठबंधन की बैठक अच्छी तरह से हुई है और हमने कहा कि जिसको भी दावेदार बनना है जल्दी बनाइए, हम अपने स्तर का पूरा सहयोग करेंगे। बस चाहते हैं कि जो कुछ भी हो वह समय से हो जाए ताकि तैयारी हो सके। मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम बतौर पीएम उम्मीदवार के रूप में आगे बढ़ाए जाने के पीछे तीन बड़े कारण हैं जो उन्हें इस रेस का विनर बना सकती है। खड़गे के नेतृत्व में Congress ने कर्नाटक के बाद तेलंगाना में भी अपनी शानदार जीत दर्ज की और बीजेपी को सत्ता से दूर रखा। खड़गे अनुभव के साथ साथ Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते भी सभी दलों को साधने की काबिलियत रखते हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे एक जिताऊ नेता हैं। उन्होंने दस चुनाव जीतकर राजनीति में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। गांधी परिवार से निकटता के चलते भी खड़गे इस रेस में आगे निकल सकते हैं। Congress पर लगातार परिवारवाद के आरोप लगते रहे हैं। ऐसे में Congress अध्यक्ष के तौर पर अपना काम बखूबी निभा रहे मल्लिकार्जुन खड़गे इस रेस में प्रबल दावेदार बन सकते हैं। रेस में खड़गे के नाम पर मिल रहे अन्य दलों के समर्थन से Nitish Kumar, Sharad Pawar, Uddhav Thackeray जैसे नाम इस रेस से अपने आप किनारे हो गए हैं। Report, newsofindia.